मुस्लिम स्कालर वसीम रिजवी ने कुरान की 26 आयत हटाने के लिए सुप्रीम कोट में याचिका दाखिल की है। वसीम रिजवी का मानना है कि इन आयतों के कारण ही मुस्लिम समाज में अन्य कौमों के प्रती नफरत और आतंग की भावना पैदा होती है। इस याचिका पर वसीम रिजवी का सिरकलम करने के लिए कट्टरवादियों दोरा फत्वे जारी होने लगे हैं। खुद वसीम रिजवी ने ट्विटर पर इसकी जानकारी साजा करते हुए हिंदुस्तानियों से मदद का आवान किया है।